उत्तर प्रदेश सरकार में लोक निर्माण विभाग यानी PWD के मंत्री जितिन प्रसाद के विशेष कार्य अधिकारी यानी OSD Anil Kumar Pandey को बीते 18 जुलाई को बर्खास्त कर दिया गया था। उन पर आरोप है कि वो ट्रांसफर करने के बदले पैसे लेने के खेल में शामिल है। Anil Pandey के अलावा अन्य पाँच लोगों पर भी कार्रवाई की गाज गिरी है। अंदेशा जताया जा रहा है कि इन लोगों पर बर्खास्तगी के बाद दूसरी कार्रवाइयां भी की जा सकती हैं। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक पैसे लेकर तबादले करने के मामले में बीते मंगलवार यानी 19 जुलाई को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लोक निर्माण विभाग के एचओडी समेत पाँच अधिकारियों को निलंबित किया है। खबरों के मुताबिक Anil Pandey के अलावा जिन पाँच लोगों के खिलाफ कार्रवाई की गई है उनमें chief engineer HOD Manoj Kumar Gupta, chief engineer Rakesh Kumar Saxena, senior staff officer Shailendra Kumar Yadav, प्रशासनिक अधिकारी पंकज दीक्षित और हेड क्लर्क संजय कुमार चौरसिया के नाम शामिल हैं। इन लोगों के खिलाफ अनियमितताओं के आरोप हैं और निलंबन के बाद भी और भी कार्रवाई संभव है। खबरों के मुताबिक इस कार्रवाई के बाद जितिन प्रसाद 20 जुलाई को दिल्ली जा सकते हैं। कयास लगाए जा रहे हैं कि जितिन प्रसाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करेंगे, लेकिन इस खबर के बताए जाने तक इस पूरे मामले पर जितिन प्रसाद का कोई भी जवाब नहीं आया है। करीब तेरह महीने पहले वे कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे और इसके एक हफ्ते बाद ही उन्हें योगी सरकार की कैबिनेट में शामिल कर लिया गया था। साल 2022 के विधानसभा चुनाव में जब सूबे में दोबारा भाजपा की सरकार बनी तो फिर से जितिन प्रसाद को मंत्रिमंडल में जगह मिली, PWD का जिम्मा मिला, लेकिन उनके साथी मंत्री Anil Pandey चले आए, जो उनके यूपीए के दिनों से उनके साथ बने हुए हैं। दरअसल जितिन प्रसाद जब केंद्र में यूपीए सरकार के दौरान मंत्री थे तब भी अनिल उनके कार्यालयों में तैनात रहे थे। UP में दोबारा बीजेपी सरकार बनने पर जितिन प्रसाद को लोक निर्माण विभाग का मंत्री बनाया गया था और तभी अनिल ने यहां आने के लिए आवेदन किया था। आवेदन के बाद जितिन प्रसाद की ओर से Anil Pandey की नियुक्ति के लिए सिफारिश की गई, तब नियुक्ति पक्की हुई। ऐसी भी खबरें चलती हैं कि इससे पहले Anil Pandey केंद्रीय उपभोक्ता मामले और खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय में अफसर सचिव के पद पर मौजूद थे। अब आपके मन में शायद एक सवाल आ रहा होगा कि OSD का पद कितना महत्वपूर्ण है। ऐसे समझिए कि मंत्रियों के सभी महत्वपूर्ण काम OSD ही करते हैं। विभाग की कोई फाइल हुई तो वो OSD के माध्यम से ही मंत्री तक जाती है। बहरहाल प्रसाद के OSD Anil Kumar Pandey को UP से हटाकर मूल विभाग में वापस दिल्ली भेजने का आदेश जारी किया गया है और उनके खिलाफ सतर्कता जांच और अनुशासनिक कार्रवाई की सिफारिश भी की गई है। दरअसल UP में डॉक्टरों के तबादले में हुई कथित गड़बड़ियों के बाद लोक निर्माण विभाग के इंजीनियरों के तबादलों में भी गड़बड़ी का मामला सामने आया था।
इसे लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 12 जुलाई को एक जांच का आदेश दिया था। जांच समिति ने 16 जुलाई को इसकी रिपोर्ट पेश की और इसी आधार पर यह कार्रवाई की गई है। जांच समिति में UP के कृषि उत्पादन आयुक्त मनोज कुमार सिंह और एक अन्य वरिष्ठ अधिकारी देवेश चतुर्वेदी भी शामिल थे। मुख्यमंत्री ने मामले की जांच करने वाले अधिकारियों से मुलाकात की थी, जिसके बाद ही पांडे के खिलाफ कार्रवाई की गई थी। सरकार का कहना है कि भ्रष्टाचार के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीति के अनुसार ये कदम उठाए गए हैं। एक अधिकारी ने इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत में कहा, ये मामला लोक निर्माण विभाग में इंजीनियरों के ट्रांसफर से जुड़ा हुआ है। पिछले एक महीने में 150 से अधिक ट्रांसफर हुए हैं और इंजीनियरों के डिविजन्स को बदला गया है। ये तबादले मनमाने लगते हैं और कुछ इंजीनियरों को एक ही पद पर नियमों के विपरीत अधिक समय तक रखा गया था। कुछ इंजीनियरों को एक से अधिक डिविजन्स में पोस्टिंग भी दी गई है। प्रशासन का कहना है कि अभी एक्शन की रडार पर और भी कई अफसर हैं। देखते रहिए Lallantop UP. शुक्रिया।